हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टॉक एक्सपर्ट्स में। दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे मैक्रोटेक डेवलपर के शेयर के बारे में। इसकी करंट प्राइस 628.70 रुपीज़ पर चल रही है। आज के दिन हमें इसमें 2.41% यानी कि ढाई परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। इसी से रिलेटेड न्यूज़ आ रही है जिसे हमें आपसे शेयर करना है और साथ ही साथ मैक्रोटेक डेवलपर के बारे में हम थोड़ी बातें करेंगे कि एक्चुअली में इसके शेयर में क्या हमें आगे ग्रोथ देखने मिल सकती है या नहीं। वेल, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, हम आपके लिए शेयर मार्केट से ऐसे ही video लाते रहते हैं न्यूज़ से रिलेटेड, तो एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। और चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का ये video Macrotech डेवलपर के शेयर से रिलेटेड। दोस्तों, आज के दिन अगर हम देखें तो मैक्रोटेक डेवलपर की जो क्लोजिंग प्राइस रही 628.70 रुपीज़ पर, 2.41% के साथ ये नीचे गिरा है आज के दिन और इसमें हमें इतनी गिरावट देखने को मिली है। पिछले एक महीने की अगर हम बात कर लें तो पिछले एक महीने में ही दोस्तों इसका IPO आया था एक महीना पहले, और उसके ज़रिए अगर हम देखें तो ये 10% प्रीमियम पे दोस्तों खुला था। वेल, उसके बाद अगर हम देखें तो मैक्रोटेक डेवलपर में हमें काफ़ी अच्छी बढ़त देखने मिल रही है। 450 के आसपास ये ओपन हुआ था और अगर अभी की प्राइस देख लें तो 628 रुपीज़ पर ये चल रहा है। ऑलरेडी 50% की ग्रोथ ये दे चुका है अपने इन्वेस्टर्स को। वेल, इससे रिलेटेड जो न्यूज़ आ रही है आज के दिन, जो इसमें 2.41% की गिरावट देखने को मिली, इसके पीछे ये रीज़न है दोस्तों, हिंदुस्तान Business Line के द्वारा ये न्यूज़ है। Residents of Mumbai World Crest Tower drag developers Lodha group to bankruptcy court. दोस्तों, लोढ़ा ग्रुप के बारे में अगर आपको नहीं पता तो मैक्रोटेक डेवलपर यानी कि लोढ़ा ग्रुप ही है और इन्हें एनसीएलटी की ओर लेके गया है और इन्हें एनसीएलटी तक यानी कि नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल तक लेके गए हैं वर्ल्ड क्रेस्ट टावर के लोग। दोस्तों, वर्ल्ड क्रेस्ट टावर एक सोसाइटी है मुंबई में और इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले इंडियाज़ टॉलेस्ट रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स जो कि मुंबई में है, वर्ल्ड क्रेस्ट टावर, इन्होंने 7.2 करोड़ रुपीस के आसपास बैंक्रप्सी का केस किया है एनसीएलटी में लोढ़ा ग्रुप के खिलाफ। और यही न्यूज़ है दोस्तों जिसके वजह से आज के दिन अगर हम देखें तो मैक्रोटेक डेवलपर के शेयर में हमें ऐसी गिरावट देखने को मिली। वेल दोस्तों, अगर मैं आपको अभी बताऊं तो मैक्रोटेक डेवलपर पे 16,000 करोड़ रुपीस के आसपास का डेप्ट था जिसे ये क्लियर आउट करने वाले हैं। इससे रिलेटेड भी दो दिन पहले ही न्यूज़ आई है, आप इसे भी देख सकते हैं। Macrotech developer aims to be a debt free company in next three years.
दोस्तों, अगले तीन सालों में मैक्रोटेक डेवलपर डेप्ट फ्री बनने वाली है, यानी कि इनके ऊपर जो 16,000 करोड़ रुपीस का डेप्थ है उसे बिल्कुल ज़ीरो कर दिया जाएगा, ऐसे इनके सीईओ ने भी कहा है, अभिषेक लोढ़ा ने दोस्तों। और अगर मैं आपको बताऊं तो इनका जो IPO आया है ये इसी के ज़रिए आया था, क्योंकि अगर हम देखें तो IPO के मनी से ये अपना डेप्थ कम करने वाले थे। साथ ही साथ इंडिया में दोस्तों लोढ़ा ग्रुप का काफ़ी नाम है। इनकी अगर हम बात करें तो दोस्तों realty firm Macrotech Developer is targeting to bring down its net debt to zero over the next three years from the current borrowing level of around 16,000 crore, as it remains bullish on a house and warehousing segment despite the COVID-19 pandemic. दोस्तों कोविड नाइन्टीन के बाद भी अगर हम देखें तो इन्होंने हाउसिंग में जो ये हाउस बेचते हैं उसमें इनका बुलिश रहा है, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा घर बेचे हैं और ये इनका दोस्तों सबसे अच्छा बिजनेस है। लोढ़ा ग्रुप अगर हम देखें तो रियल स्टेट से दोस्तों इंडिया में सबसे अच्छी कंपनी मानी जाती है। कंपनी पे डेप्थ है, ऐसा नहीं है कि डेप्थ नहीं है, बट ये डेप्थ को ये क्लियर करने वाले हैं और इसी एम से, इसी टारगेट से ये आगे भी चल रहे हैं। और इसीलिए अगर हम देखें तो लोढ़ा ग्रुप के जो शेयर में मैक्रोटेक डेवलपर के जो शेयर है दोस्तों, ये दिन ब दिन हमें अच्छा ही देखने को मिल रहा है। इसमें हमें ग्रोथ ही देखने को मिल रही थी, बट आज के दिन हमें इसमें स्लाइट सी डी ग्रोथ देखने मिली 2.41% के आसपास। लेकिन अगर हम देखें तो इनका जो आगे का बिजनेस है वो भी काफ़ी अच्छा है। इनके पास ऑलरेडी 50 से ज़्यादा दोस्तों जो साइट्स है वो इंडिया में चालू है और अगर हम देखें तो इनका एम भी काफ़ी अच्छा है। प्रोजेक्ट्स इनके पास आते रहते हैं, इनके पास ऑलरेडी बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, बुक ऑर्डर भी भरा हुआ है। साथ ही साथ फाइनेंशियल ईयर 2021 तो अच्छा गया ही था, अब 2022 की भी बात देख लें तो उसमें भी इनका काफ़ी अच्छा प्लान है। अभी जो रिसेंटली दोस्तों इनका IPO आया था उसके ज़रिए इन्होंने अपना डेप्थ 12,000 करोड़ रुपीस के आसपास कर लिया और इसके बाद ये धीरे-धीरे इसे नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। 23-24 फाइनेंशियल ईयर 23-24 के बीच में ये अपना डेप्थ बिल्कुल ज़ीरो कर लेंगे। आने वाले दिनों में लोढ़ा ग्रुप यानी मैक्रोटेक डेवलपर के शेयर में हमें अच्छी बातें देखने मिल सकती है। बट दोस्तों शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट रिस्की होता है, तो ये भी आप ज़रूर ध्यान रखें। रियल स्टेट से ये कंपनी काफ़ी अच्छी है। रियल स्टेट सेक्टर में अगर हम देखें तो लोढ़ा ग्रुप का काफ़ी नाम है और अगर आप रियल स्टेट फर्म में इन्वेस्टमेंट करने के लिए सोच रहे हैं तो एक बार आप मैक्रोटेक डेवलपर को भी ज़रूर देख सकते हैं। और इसी के साथ हम ये आज का video अपना समाप्त करना चाहेंगे। इससे रिलेटेड हमने पहले भी video बनाया है, उसे भी आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं।
इसी के साथ मिलते हैं अगले video में, बट उससे पहले दोस्तों आप नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं आपको ये video कैसा लगा। साथ ही साथ मैक्रोटेक डेवलपर से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो भी आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।